दोस्तों, प्रयागराज के संगम घाट में लगे माघ के मेले में कोने कोने से संत महात्मा और दूसरे धर्माचार्य आते हैं, लेकिन श्रद्धालुओं के बीच कांटों वाले बाबा खास आकर्षित का केंद्र बने हुए हैं। ये बाबा एक तरफ कांटों के बिछोने पर ही श्रद्धालु को दर्शन देते हैं तो वहीं दूसरी तरफ कड़कड़ाती ठंड में कंबल ओढ़ने के बजाय कांटों से ही अपने बदन को ढक लेते हैं। उनका पूरा शरीर कांटों से ढके होने के कारण लोग उन्हें कांटे वाले बाबा के नाम से जानते हैं। ये बाबा अपने शरीर को कटीली झाड़ियों से घेर कर डमरू बजाते हुए जब श्रद्धालु को दर्शन देते हैं तो भक्तों में उनके नाम का जयकारा लगने वालों का तांता लग जाता है। कांटों का बिछोना और कांटों का ओढ़ना बाबा की यह अनूठी साधना उस संकल्प के लिए है जिसकी अब पूर्णाहुति हो चुकी है। पिछले 33 सालों से वो अपने शरीर को इसी तरह रखे हुए हैं। बाबा का संकल्प भले ही 33 साल बाद पूरा हो गया हो, लेकिन इसके बावजूद बाबा कांटों के बिस्तर को छोड़ने को तैयार नहीं है। एक संकल्प पूरा होने के बाद अब उन्होंने एक नया संकल्प ले लिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि कांटे वाले बाबा का नाम रमेश जी महाराज है। इनका जन्म प्रयागराज के एक छोटे से गांव में हुआ था। वहीं 1990 में रामलला के भव्य मंदिर निर्माण के लिए देश भर में आंदोलन हो रहा था। तब रमेश बाबा की उम्र महज 17 साल थी। वह भी कार सेवक बनकर अयोध्या गए थे और रामलला के अपने धाम में विराजमान होने तक कांटों पर लेटे रहने का संकल्प लिया था, जो कि अब पूरा हो चुका है। लेकिन इसके बाद भी वो अपनी जगह से हटने को तैयार नहीं है। दोस्तों, कांटे वाले बाबा के लिए एक लाइक तो बनता है और दोस्तों कमेंट में जय श्री राम लिखना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।